जन्नत की हकीकत हमें भी पता है गालिब। दिल बहलाने को यह ख्याल अच्छा है कि आपने दवा ले लिया और Erectile_Dysfunction खत्म हो गया। वैसे कोई भी केमिकल लेके ऐसा करना कभी भी अनवारंटेड है। प्रॉब्लम आती है तब जब वहां का ब्लड का सप्लाई कम हो जाता है। जैसे पीसीओडीज हैं और Erectile_Dysfunction है या लो स्पर्म काउंट है, आप पेल्विस में ब्लड सप्लाई बढ़ा दीजिए और इंजेक्शन के माध्यम से नहीं, एक्सरसाइज के माध्यम से।
नमस्कार दर्शकों, आज हमारे साथ में जाने माने डॉक्टर Dr. Awadhesh Pandey जी हैं और आज हम बात करेंगे उस मुद्दे के ऊपर जो आज की युवा पीढ़ी करना तो चाहती है लेकिन खुल करके सामने नहीं आती। और आज की जनरेशन के अंदर अक्सर देखा गया है कि गलत डाइट के माध्यम से, प्राणायाम एक्सरसाइज ना होने के माध्यम से या मेंटली प्रेशर यानी कि काम का दबाव, स्ट्रेस लेवल ज़्यादा होने की वजह से Sex Problem शुरू हो चुकी है आज की युवा पीढ़ी के अंदर। और उसके अंदर आफ्टर शादी बहुत से चीज़ें निकल के सामने आ रही हैं। आज उसी विषय पर चर्चा करेंगे। डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल के ऊपर।
धन्यवाद।
और आज आप हमें ये बताइए कि जो आए दिन युवा पीढ़ी को कमजोरी आ रही है, Erectile_Dysfunction हो रहे हैं, लो स्पर्म काउंट हो रहा है और infertility का भी सामना करना पड़ता है, तो इसके लिए आपका क्या अनुमान है, क्या राय देना चाहते हैं कि ये क्यों होता है और इससे कैसे निजात पा सकते हैं?
मैं एक बात बताना चाहूँगा, इसको लेके मैं बाकी सब डिजीजेज जैसे हार्ट अटैक भी इसमें कवर होता है या जो भी प्रॉब्लम्स आ रहे हैं लोगों को आज के दिन में, बेसिकली अगर कोई पूछे कि किसी भी चीज़ में प्रॉब्लम कैसे आती है और कैसे ठीक होती है, प्रॉब्लम आती है तब जब वहाँ का ब्लड का सप्लाई कम हो जाता है, चाहे वो कारण जो भी हो, कोई ब्लॉकेज हो गया हो, आर्टरीज चिप गई हो, आर्टरीज थ्रोम्बोज हो गई हो या आर्टरीज मोटी हो गई हो जिसमें से कम ब्लड जा रहा है, अल्टीमेटली ब्लड वहाँ पे नहीं पहुँचा उस ऑर्गन में, वो ऑर्गन का फंक्शन जो था वो धीरे-धीरे कम हो गया है और बंद हो गया।
कम हो गया जी।
बेसिक पैथोलॉजी किसी भी बीमारी में यही होती है।
ओके
हमें आइडेंटिफाई ये करना है किस चीज़ के लिए ये प्रॉब्लम हुआ है, उस चीज़ को हटा दीजिए, वो प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा।
तो आपका जो पॉइंटेड क्वेश्चन था, लोडेड क्वेश्चन, इरेक्टाइल फंक्शन, डिसफंक्शन या कमजोरी या लो स्पर्म काउंट या इन infertility, आप जो भी कह लें, सभी चीज़ों में बॉटम लाइन ये है कि ब्लड वहां पे कम पहुंच रहा है।
जी,
अब पहली चीज, हम आराम की अवस्था में आएगा आ गए हुए लोग हैं। हम नीचे जमीन पे जैसे इंडियन स्क्वाटिंग स्टाइल में लैट्रिन के लिए बैठते थे, वो बैठना हमसे छूट गया है।
बिल्कुल।
जब भी आप वैसे नहीं बैठेंगे, मेल हो या फीमेल, ये erectile dysfunction by the way females में भी होता है।
बिल्कुल, दोनों में देखा गया।
अगर आपको ये लगता है कि ये सिर्फ मेल्स का प्रॉब्लम है, नहीं, ये फीमेल्स का भी उतना ही प्रॉब्लम है जितना मेल्स का है।
बिल्कुल
तो अगर ठीक से देखा जाए तो Erectile_Dysfunction, चाहे वो मेल का हो चाहे वो फीमेल का हो, infertility चाहे वो मेल का हो चाहे वो फीमेल का हो, और <clears throat> लो स्पर्म काउंट तो मेल का ही होता है, और low libido, low libido is sex कम करने की मतलब इच्छा मेल या फीमेल दोनों में, तो ये पारस्परिक भी हो सकता है, लेकिन ज्यादातर ये ब्लड सप्लाई का ही खेल है। तो किन किन चीजों से हम ब्लड सप्लाई इंक्रीज कर सकते हैं, ये हमें सोचना है।
जी,
एक, एक्सरसाइज जो कि जनरल हाइपरडायनेमिक सर्कुलेशन कर देता है। दूसरा, खान पान में वो चेंजेस जो आर्टरी को मोटा ना करें, उसको पतला ही रहने दें या उसके कैलिबर को बढ़ाएं। तीसरा, एक्सरसाइज जो इंटरनल ऑर्गन्स के लिए होता है, जैसे योग। योग से हम कर सकते हैं। योग की कई मुद्राएं हैं जो वहां पे ब्लड सप्लाई पेल्विक रीजन में बढ़ा देती हैं, और पेल्विक एक्सरसाइजेज हम ये कर सकते हैं। ज्यादातर जितने भी एरोबिक एक्सरसाइजेज हैं वो ज्यादातर आपका ये सभी प्रॉब्लम्स कम करेंगे। इसीलिए याद करिए, पहले हम रस्सी कूदने वाली नेशन हुआ करते थे और सोचते थे कि हमारे पास तो और टूल्स नहीं हैं, तो हम तो जिम नहीं जा सकते, हम तो रस्सी कूद सकते हैं। यकीन करके चलिए, अगर आप रस्सी कूद सकते हैं और रस्सी कूदते रहे हैं तो ये भी यकीन करके चलिए कि 100 साल जीने के नुस्खे हैं ये, क्योंकि आप अपना ब्लड सप्लाई ये बढ़ा रहे हैं। दूसरा, हॉर्स राइडिंग। तीसरा, कोई भी चीज में जिसमें आप पूरी की पूरी बॉडी हिलती हो, वो सभी चीजों में ब्लड सप्लाई आप वहां पे इंक्रीज करते हैं और चीजें धीरे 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 ठीक होने लगती हैं। और last but not the least, परस्पर प्रेम।
जब किसी बात से मन में कटुता आती है, आजकल का दौर भी कुछ ऐसा है कि हस्बैंड अलग फ़ोन पे है, वाइफ अलग फ़ोन पे है, या बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड है वो अलग अलग फ़ोन पे है और और अपना फ़ोन छुपाते हैं। इसका मतलब ये है कि कुछ आपके मन में है जो आप शेयर नहीं कर सकते हैं। अगर आप शेयर नहीं कर सकते हैं that means प्यार नहीं है। जैसे जैसे प्यार कम होता जाएगा Erectile_Dysfunction बढ़ता जाएगा, चाहे वो मेल का हो चाहे वो फीमेल का हो। इसलिए परस्पर प्रेम बढ़ाइए, ये बहुत अच्छा तरीका है इन सभी चीज़ों से निजात पाने के लिए।
जैसा कि डॉक्टर साहब ने बताया कि एरोबिक एक्सरसाइज करने से, प्राणायाम करने से आपकी ये समस्या का समाधान हो सकता है। डॉक्टर साहब, कुछ लोग कहते हैं कि डाइट को भी अगर सही कर दिया जाए तो उससे भी इसके ऊपर इफेक्ट आता है।
यस, आप
तो कौन सी ऐसी डाइट है जो हमें खानी चाहिए और कौन सी चीज़ें अवॉइड करनी चाहिए? हाँ।
जिस चीज़ों से हार्ट अटैक होता है ये पूरी दुनिया को पता है, उन्हीं चीज़ों से Erectile_Dysfunction भी होता है।
ओके।
तो अगर वही वही चीज़ें प्रिवेंट कर ली जाएं और आर्टरीज को प्लायबिलिटी उसका जो है वो इसलिए ये नहीं है कि हम अगर इतना फैट खाएंगे तो बॉडी को कहीं ना कहीं फैट को डिपॉजिट करना पड़ेगा। हम अगर इतना ग्लूकोज खाएंगे, हमें हर दो घंटे पे खाना ज़रूरी है, that means body को कहीं ना कहीं इसको डालना है, तो कहाँ डालेगी?
जी।
सब जगह अगर फुल हो गया, फैटी लीवर से शुरू होता है, सब जगह अगर फुल हो गया तो आर्टरीज के लाइनिंग में आना शुरू हो जाता है, तो आर्टरीज का कैलिबर कम हो जाता है, तो ब्लड सप्लाई हार्ट में भी कम हो गया है और पेल्विस में भी कम हो गया है, जिसके चलते ये प्रॉब्लम्स होती हैं।
ओके,
अब हर जगह आप स्टेंट करते तो नहीं फिरेंगे, तो बेहतर यह है कि मुंह को ही स्टेंट कर लीजिए ताकि कहीं और स्टेंटिंग की जरूरत ना पड़े।
बिल्कुल, बहुत अच्छी जानकारी दी डॉक्टर साहब कि केवल अगर जुबान के ऊपर लगाम लगा दी जाए तो आप अनेक प्रकार की बीमारियों से बच सकते हैं। डॉक्टर साहब, अ, हाल ही के अंदर देखा गया है कि कुछ युवा लोग मेडिसिन का सहारा लेते हैं, मार्केट के अंदर मेडिकल स्टोर पे जाके <laughs> वो इस, अ, शर्मिंदगी को दूर करने के लिए कुछ एक केमिकल युक्त दवाइयों का सहारा ले लेते हैं, तो क्या वो सही है या गलत?
आप, आपके क्वेश्चन ने मुझे पेशो पेश में डाल दिया, मैं मालूम नहीं कितने लोगों का दिल दुखाऊंगा इसमें। इसको शुरू करना चाहूंगा मैं एक शायरी से, जन्नत की हकीकत हमें भी पता है गालिब, दिल बहलाने को यह ख्याल अच्छा है कि आपने दवा ले लिया और Erectile_Dysfunction ख़त्म हो गया। ज़्यादातर आप अगर परस्पर प्रेम बढ़ाएंगे तो Erectile_Dysfunction ख़त्म हो जाएगा, एक तो वो। दूसरा, ऐसा कभी भी अगर आप ऐसे ऐसे खाने के और इंटॉक्सिकेशंस के चक्कर में रहेंगे तो ब्लड सप्लाई जनरली कम हो जाता है, ब्रेन में भी, हार्ट में भी और पेल्विस में भी, तो Erectile_Dysfunction बना रहेगा। तीसरा, ये वन टू थ्री मैं बता रहा हूं, ये इसके इंपॉर्टेंस में है। Third is the raw food that we eat. जितना ज़्यादा हम रॉ फूड खाएंगे, आपके ब्लड में उसकी जो थिकनेस ऑफ द ब्लड जो चारों तरफ घूम रहा है वो कम होगा। दैट मीन्स ज़्यादा blood oxygen carrying capacity blood का बढ़ जाएगा और वहां पे ऑक्सीजन पहुंचता रहेगा, तो न्यूट्रिशन पहुंचता रहा तो हार्ट भी ठीक रहेगा और पेल्विस भी ठीक रहेगा, Erectile_Dysfunction नहीं होगा। चौथा and lastly the most important thing is, कई लोगों को लगता है कि दवाइयों से, एफ्रोडिजियाक से, ये एफ्रोडिजियाक का मार्केट बहुत बड़ा मार्केट है, बहुत बड़ा मार्केट जिसमें हम बेसिक चीजें कई बार मिस कर देते हैं। आपने कभी सोचा है जितने भी दुनिया में एफ्रोडिजियाक्स आपने कहीं भी देखे होंगे, चाहे वो टेस्टिकल्स हो किसी के, चाहे वो ये रखे गए होंगे, हमने ऑक्स के टेस्टिकल्स देखे हैं, हमने ये देखा है, हमने ये वाइन देखा है, इन सभी चीज़ों में एक चीज़ कॉमन देखा होगा आपने,
वो क्या?
<laughs> सब में मिर्ची होगी।
ओके,
और यकीन करके चलिए कि एक्चुअली अगर कुछ एफ्रोडिजियाक है तो मिर्ची से बड़ी एफ्रोडिजियाक नहीं है।
ओके,
अगर मिर्ची का मतलब समझिए आप, मिर्ची आप जब भी खाते हैं आप हार्ट अटैक भी प्रिवेंट कर सकते हैं, बाय द वे।
ओके,
मिर्ची आप जब भी, जब भी खाते हैं नाइट्रिक ऑक्साइड का ब्लास्ट होता है, और नाइट्रिक ऑक्साइड का ब्लास्ट जितने भी वेसल्स जो सिकुड़ गए हैं उसको खोल देता है,
बिल्कुल, हम्म, ओके,
तो ब्लड सप्लाई बिल्कुल गश करके आता है और एफ्रोडिजियाक का काम इसीलिए मिर्ची कर पाती है। दूसरा, मिर्ची एक इरिटेंट है जो आपको ज्यादा सांस लेने पे मजबूर करती है। लोग ये आप बिना मिर्ची के ही कर लेते हैं
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल ठीक बात,
तो आपका ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी ब्लड का वैसे भी बढ़ जाता। तो इन दोनों चीजों से जो आपका लास्ट क्वेश्चन था एफ्रोडिजियाक, मैंने point one, point two, point three, point four करके बताया, इसलिए कि दर्शकों को ये जानना भी जरूरी है कि ये क्या, आ, क्या है और कैसे इस पे निजात पाएंगे और क्या गोलियां इतनी कारगर हैं।
बिल्कुल,
तो मिर्ची बहुत कारगर है, ये मैं बोलना चाहूंगा। बाकी with due respect to the companies जो इतनी गोलियां बेचती हैं, और ये मैं उस पर I will leave it to the people to realise, analyse, और जो जिसका इफेक्ट जिस पे ज़्यादा होता हो वो वो देख लें। वैसे कोई भी केमिकल लेके ऐसा करना कभी भी अनवारंटेड है।
डॉक्टर साहब एक आखिरी सवाल, आप लोग यहाँ पे आज हम HiiMS हॉस्पिटल के अंदर मौजूद हैं और यहाँ पर मैंने काफ़ी पेशेंट से भी मिला हूँ, कैंसर पेशेंट है, बीपी का है, हार्ट का है, अर्थराइटिस का है, किडनी का पेशेंट है और यहाँ पे एक मियाँ बीवी कपल भी आया हुआ है जो कि, अ, जिनको 6 से 8 साल हो गए हैं, मैंने बात की थी, तो उनको बेबी कंसीव नहीं हो रहा है। तो आप यहाँ Ayurved के अंदर, अ, इस पैथी को देते हैं, आयुर्वेदिक पैथी को, और Ayurved के अंदर बहुत सी चीज़ें हैं जैसे शतावर है, अश्वगंधा है, सफ़ेद मूसली है, ये बहुत सी चीज़ों का संगम है यहाँ पे। तो क्या यहाँ पर आकर के आपके HiiMS हॉस्पिटल में आके इस समस्या से निजात पा सकते हैं, जहाँ दूसरी तरफ बहुत सा पैसा खर्च करने के बाद भी जो आईवीएफ पद्धति का सहारा लेते हैं और उसके बाद भी उनको वहाँ से पॉजिटिव रिपोर्ट नहीं मिलती, तो क्या वो यहाँ पर कम खर्चे के अंदर खुशियाँ मिल सकती हैं? क्या उनके घर में किलकारी गूंज सकती है?
जी बिल्कुल, हम एक्चुअली ये सभी चीज़ें, सभी बीमारियां, इनफैक्ट अगर बच्चे नहीं हो पा रहे हैं या लो स्पर्म काउंट है या जो भी पीसीओडीज़ हैं, ये सब हार्मोनल इश्यूज हैं। आज के ज़माने में hormones, we are a hormonally challenge generation. आप देखें थायराइड का प्रॉब्लम हम दूर नहीं कर पा रहे हैं,
जी।
उसके नीचे आ जाइए
हार्ट।
डायबिटीज़, पैंक्रियाज में ये डायबिटीज़ इज अ हार्मोन्स का प्रॉब्लम है, हम, हम ठीक नहीं कर पा रहे हैं। उसके नीचे आ जाइए, किडनी के ऊपर एक एड्रीनल ग्लैंड्स होते हैं जो ब्लड प्रेशर कॉज करते हैं, ब्लड प्रेशर हम ठीक नहीं कर पा रहे हैं।
हम्म।
किडनीज भी कई हार्मोन्स बनाती हैं जो हड्डियों को ठीक रखता है, हड्डियां सबकी कमज़ोर होती जा रही हैं। विटामिन डी भी एक हार्मोन है बाय द वे, और विटामिन डी की भी कमी सबको ये दिख रही है, जिसके चलते कई और बीमारियां हो रही हैं। इनडायरेक्टली विटामिन डी ही रिस्पॉन्सिबल है उनके लिए। उसके नीचे आ जाइए पीसीओडीज, आजकल की लड़कियां मां नहीं बन पा रही हैं पीसीओडी के चलते। और उसके नीचे आ जाइए प्रोस्टेट, प्रोस्टेट के प्रॉब्लम्स बहुत बढ़ते जा रहे हैं, कैंसर प्रोस्टेट बढ़ता जा रहा है, कैंसर ब्रेस्ट बढ़ता जा रहा है।
जी।
इन सभी बातों में क्या चीज़ कॉमन है? ये हार्मोनल इश्यूज हैं। और हार्मोन्स, हमने सोचा कि थायराइड की कमी है तो थायराइड के हार्मोन से ठीक कर लें, प्रोस्टेट की कमी है प्रोस्टेट के हार्मोन से ठीक कर लें, पीसीओडी में इस हार्मोन की कमी है इससे ठीक कर लें, लेकिन चीज़ें ठीक हो नहीं पा रही हैं क्योंकि हम शायद वो सेंट्रल थीम भूल चले हैं।
बिल्कुल।
बात यह है कि कोई भी चीज़ एक बैलेंस्ड वे में बॉडी चलती है, हमने डिसबैलेंस कर दिया। पहली बात तो बेस, बेसिक, मैं फिर उसी पे आऊंगा, ब्लड सप्लाई जो भी ऑर्गन डिजीज है वहां का ब्लड सप्लाई आपने कम कर दिया है। योग से या वो कपाल भट्टी से डायबिटीज कैसे ठीक होता है? आप देखिए, आप उस ऑर्गन को चला रहे हैं, जब आप ये चलायमान है तो ब्लड सप्लाई बढ़ेगा उसका, और ब्लड सप्लाई जैसे बढ़ गया कोई भी रोग वहां पर रहेगा नहीं।
जी जी। ओके।
तो जैसे पीसीओडीज हैं और Erectile_Dysfunction है या लो स्पर्म काउंट है, आप पेल्विस में ब्लड सप्लाई बढ़ा दीजिए और इंजेक्शन के माध्यम से नहीं, एक्सरसाइज के माध्यम से, तो चीज़ें ठीक हो जाएंगी। छः बजे सुबह उठा के हम योग करते हैं, जो नॉर्मली लोग ये घर में नहीं करते हैं। उसके बाद लाइफस्टाइल चेंजेस, क्या खाना है ताकि ब्लड थिक ना हो और चीज़ें ठीक चलती रहें, इससे बहुत सी चीज़ें चेंज हो जाती हैं और ठीक हो जाती हैं।
हम्म। तो दोस्तों, बहुत सी जानकारी आज Dr. Awadhesh Pandey जी ने हमें साझा की और मैं उम्मीद करता हूं कि इनके द्वारा दी गई जानकारी से आपको ज़रूर कहीं ना कहीं लाभ मिलेगा। हमारा एक ही उद्देश्य है कि भाई राजीव दीक्षित की याद के अंदर जो ये हॉस्पिटल खुला है, HiiMS हॉस्पिटल, यहाँ पर आकर के आप अपना चेकअप करवाएं। उसके बाद आपको बताया जाएगा कि आपकी बीमारी आखिरकार क्यों हुई और कैसे ये ठीक हो सकती है, कैसे ये रिवर्स हो सकती है। और आपको यहाँ पर रहने की, खाने की, पीने की सुविधा भी दी जाती है और एक ही छत के नीचे बहुत सी पद्धतियाँ जैसे Ayurved है, एलोपैथी है, होम्योपैथी है, पंचकर्मा है, नेचुरोपैथी है, प्राणायाम, योग, डाइट के माध्यम से आपको यहाँ पर बीमारियों से निजात दिलाया जाता है। अगर आपको भी है किसी भी प्रकार की कोई भी बीमारी तो HiiMS हॉस्पिटल के अंदर संपर्क करें। धन्यवाद।